बॉलीवुड के सुपरस्टार rajesh khanna को गुजरे हुए नौ साल हो चुके हैं। अठारह जुलाई साल दो हज़ार बारह में rajesh khanna इस दुनिया को अलविदा कहकर चले गए। rajesh khanna के गुजर जाने के बाद उनकी ज़िंदगी से जुड़े पुराने किस्से, पुराने इंटरव्यूज़ आज भी वायरल होते रहते हैं। rajesh khanna भी अपने प्रोफेशनल करियर के साथ साथ अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर काफ़ी सुर्खियों में रहा करते थे। rajesh khanna ने शादी की थी बॉलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस dimple kapadia के साथ। शादी के दौरान dimple kapadia महज सोलह साल की थी और rajesh khanna dimple kapadia से उम्र में तकरीबन पंद्रह साल बड़े थे। जी हाँ, दोनों ही एक दूसरे को काफ़ी पसंद करते थे, लेकिन शादी के कुछ सालों बाद ही दोनों के रिश्ते में अनबन आना शुरू हो गई थी। एक वक्त ऐसा आया था जब dimple kapadia ने rajesh khanna का घर तक छोड़ दिया था। हमारी इस रिपोर्ट के जरिए हम बात करने जा रहे हैं कि किस तरह से dimple kapadia rajesh khanna के साथ शादी के बंधन में बंधने के बाद कैसे अपनी जिंदगी में कई उतार चढ़ाव देखती हुई नजर आए। दरअसल रिपोर्ट्स के मुताबिक दावा किया जाता है कि rajesh khanna नहीं चाहते थे कि dimple kapadia फिल्मों में काम करे। dimple kapadia ने अपने एक इंटरव्यू में खुद खुलासा किया था कि जिस दिन से मैंने rajesh khanna के घर आशीर्वाद में कदम रखा, मुझे लगने लगा था कि हमारी शादी नहीं काम करने वाली है। dimple kapadia ने आगे अपने इंटरव्यू में कहा था कि मुझे उन महिलाओं से कोई परेशानी नहीं हुई थी जो बाद में rajesh khanna की जिंदगी में आई थी, लेकिन ये शादी किसी भी समानता पर आधारित नहीं थी। ये एक तमाशा था, लेकिन मुझे ये महसूस करने में काफी लंबा वक्त भी लग गया था। dimple kapadia ने कहा था कि rajesh khanna और मैं दोनों ही हमारी शादी की असफलता को स्वीकार करने में असमर्थ थे। मुझे ये एहसास हुआ था कि अगर मैं यहाँ लंबे समय तक रही तो मैं एक इंसान के तौर पर ज़्यादा दिनों तक जीवित नहीं रह पाऊंगी। उनके सिर्फ एक मुस्कान के लिए मैं पूरी तरह से विक्षिप्त हो चुकी थी और कुछ भी करने के लिए तैयार थी। इस तरह से dimple kapadia ने बताया कि rajesh khanna के साथ शादी करने के बाद वह किस तरह से परेशान थी। बता दें आपको कि rajesh khanna और dimple kapadia लंबे समय तक एक दूसरे से अलग रहे, लेकिन दोनों ने एक दूसरे को तलाक तक नहीं दिया था।
rajesh khanna और dimple kapadia की दो बेटियां हैं, ट्विंकल खन्ना और रिंकी खन्ना। तो वहीं दावा किया जाता है कि rajesh khanna ने ये कदम अपनी बेटियों के कारण उठाया था कि उन्होंने dimple kapadia को तलाक नहीं दिया था। दूसरी ही ओर rajesh khanna से अलग होने के बाद dimple kapadia के अफेयर को लेकर भी खबरें आने लगी थी। इस तरह से dimple kapadia की जिंदगी भी काफ़ी उतार चढ़ाव भरी हुई रही है। हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next nine news.